नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? हम एक बार फिर से हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ और आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। Indian Railways, भारतीय railway की तरफ से बड़ी ही अच्छी Teachers की रिक्रूटमेंट आई है। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। PGT, TGT, PRT की वैकेंसियां हैं। ऑनलाइन ही आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। कहाँ कैसे जाके आवेदन करना होगा, कौन-कौन आवेदन कर सकता है, किस किस सब्जेक्ट की रिक्रूटमेंट है, क्या क्वालिफिकेशन है, एज लिमिट और सैलरी वगैरह आपको इसमें क्या मिल जाएगी, सारी जानकारी बिल्कुल विस्तार से आपको इनके ऑफिशियल डिटेल्ड नोटिफिकेशन के माध्यम से इस वीडियो में प्रोवाइड कराएंगे। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखिएगा और ऑल ओवर इंडिया लेवल से Teachers Recruitment से जुड़ी हुई लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। इस रिक्रूटमेंट के लिए ऑल ओवर इंडिया लेवल से कोई भी कैंडिडेट आवेदन कर सकता है। बाकी एक अच्छी बात इसमें और है, आपका जो इंटरव्यू है वो भी ऑनलाइन ही कंडक्ट कराया जाएगा, तो वो इशू भी नहीं है कि आपको इंटरव्यू के लिए पहुंचना होगा स्कूल में, तो आप ऑनलाइन इंटरव्यू दे सकते हैं। अगर आपका सिलेक्शन उसमें हो जाता है तो फिर आप ज्वाइन कर सकते हैं। ये देखिए, सबसे पहले वैकेंसी की डिटेल देखिए। Assistant master mistress PGT English की वैकेंसी है। Qualification masters degree recognised university से कम से कम 50% अंकों के साथ इंग्लिश में, और B.Ed आपने कर रखी हो और इंग्लिश मीडियम में तो आपको पढ़ाना आना ही चाहिए। Assistant master mistress PGT Hindi के लिए मास्टर्स डिग्री हिंदी और संस्कृत या संस्कृत विद हिंदी में कम से कम 50% अंकों के साथ, उसी के साथ साथ B.Ed और हिंदी मीडियम में बच्चों को आप पढ़ा पाएं। इसी तरह से assistant mistress PGT computer science, ये सिर्फ फीमेल के लिए है, 50% अंकों के साथ इनमें से कोई एक क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए। Any one of the following, ये देखिए तीन ऑप्शन है आपके पास, B B tech computer science IT में अगर आपने कर रखी है, या फिर post graduate diploma computer application में है बी लेवल या सी लेवल का, तो आप आवेदन कर सकते हैं। एमएससी कंप्यूटर साइंस में है, MCA plus one year teaching experience है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, या master of engineering M tech आपने कर रखी है कंप्यूटर साइंस या IT में, तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। Competency to teach in English medium, English medium में आप बच्चों को पढ़ा पाएँ। इसके बाद जो अगली वैकेंसी है वो असिस्टेंट मिस्ट्रेस TGT हिंदी की है, सिर्फ फीमेल के लिए है। ग्रेजुएशन हिंदी सब्जेक्ट में आपने कर रखी हो, 2 साल का डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन में आपके पास होना चाहिए, मतलब ग्रेजुएशन हिंदी में और B.Ed आपने कर रखी हो, यही यहाँ देखिए और और करके आपसे मांगा गया है, तो आप देख लीजिएगा एज पर एनसीटीई गाइडलाइंस यहाँ क्वालिफिकेशन आपसे मांगी गई है। और उसी के साथ साथ आपका टेट क्लियर होना भी आवश्यक है TGT के लिए। किसी भी राज्य सरकार के द्वारा जो टेट कंडक्ट कराया जाता है वो आपका क्लियर हो तो आप आवेदन कर सकते हैं, या ऐसी कोई भी कंडीशन नहीं है पर्टिकुलर किसी भी राज्य के, मतलब टेट आपका क्लियर होना चाहिए।
हिंदी मीडियम में आप बच्चों को पढ़ा पाएँ, क्योंकि TGT हिंदी की वैकेंसी है। इसके बाद TGT सोशल साइंस की वैकेंसी, ये भी फीमेल के लिए है। ग्रेजुएशन सोशल साइंस में और दो साल का डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन में, या ग्रेजुएशन सोशल साइंस में पचास प्रतिशत अंकों के साथ एक साल का बैचलर इन एजुकेशन B.Ed, तो क्वालिफिकेशन बिल्कुल वही है सेम एनसीटीई के अकॉर्डिंग। इनके लिए भी टेट आपका क्लियर होना आवश्यक है। इसी तरह से assistant mistress TGT home science के लिए, ये भी फीमेल के लिए है। ग्रेजुएशन आपने कर रखी हो किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से और उसी के साथ साथ होम साइंस में आपने डिप्लोमा कर रखा तो आप आवेदन कर सकते हैं, या बीएससी होम साइंस में कर रखे तो भी आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद assistant mistress junior school PRT की भी यहाँ वैकेंसी है, सिर्फ फीमेल के लिए है ये भी। इनके लिए टेन प्लस टू आपने कर रखी है पचास प्रतिशत अंकों के साथ और दो साल का डिप्लोमा कर रखा एलिमेंट्री एजुकेशन में, तो भी आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। टेन प्लस टू पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ कर रखी है और दो साल का एलिमेंट्री एजुकेशन और डिप्लोमा, तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। तो ये देख लीजिए दोस्तों, ये क्वालिफिकेशन है, इनके लिए भी आपका टेट क्लियर होना आवश्यक है। और आगे देखिए पाँच प्रतिशत की जो अंक यहाँ मांगे गए हैं आपसे, उनमें आपको छूट मिल जाएगी अगर आप S C, S T, O B C या फिजिकली हैंडीकैप्ड कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। और जहाँ तक आयु सीमा की बात है, आयु सीमा देखिए अट्ठारह से पैंसठ साल की आयु वर्ग का कोई भी कैंडिडेट इनके लिए आवेदन कर सकता है। काउंसलर की भी यहाँ एक वैकेंसी सिर्फ फीमेल के लिए, मास्टर्स डिग्री आपके पास साइकोलॉजी में होनी चाहिए और प्रेफरेंस दिया जाएगा अगर आपके पास डिप्लोमा है काउंसलिंग में तो। जहाँ तक सैलरी की बात है, PGT के लिए फिक्स सैलरी है सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये, TGT के लिए छब्बीस हज़ार दो सौ पचास और PRT के लिए इक्कीस हज़ार दो सौ पचास। ये फिक्स आपको सैलरी मिल जाएगी क्योंकि कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस की रिक्रूटमेंट है। और रिक्रूटमेंट कहाँ से आ रही है? रिक्रूटमेंट आ रही है Oak Grove School की तरफ से, जो कि मसूरी उत्तराखंड में है। नॉर्दर्न रेलवे, Indian railway का ये स्कूल है। यहाँ ये वैकेंसियाँ आई हुई हैं। डिटेल्ड नोटिफिकेशन कहाँ मिलेगा? ऊपर ये न्यूज़ फ्लैश हो रही है, ये देखिए आप यहाँ देखिए तीसरे नंबर पे आपको यहाँ ये न्यूज़ मिल जाएगी, अभी आ जाता है ये। ये देखिए online interview for engagement of contractual teachers, आप इस पर क्लिक करेंगे, ये डिटेल्ड नोटिफिकेशन आपके सामने डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ ऑनलाइन जो आपका इंटरव्यू है वो 27 और 28 जनवरी 2022 को कंडक्ट कराया जाएगा। 27 तारीख को इंटरव्यू सीरियल नंबर 1 से 4 तक का और 28 तारीख फ्राइडे को इंटरव्यू सीरियल नंबर 5 से 8। तो 1 से 4 तक का है 27 जनवरी को और उसके बाद वालों का है 28 जनवरी 2022 को। और जहां तक इनके लिए लास्ट डेट की बात है आवेदन करने की, तो वो है 20/1/2022। तो 20/1/2022 तक आप अपनी एप्लीकेशन यहाँ मेल कर सकते हैं। ये ईमेल आईडी दी गई है, ये देखिए नोटिफिकेशन में दी गई है। और आपको बिल्कुल ईमेल की जो लाइन है, सब्जेक्ट लाइन है, उस पर लिखना होगा किस पद के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। और ऑनलाइन इंटरव्यू आपको कैसे देना है, कैसे आप दे सकते हैं, तो ये दो यूट्यूब वीडियोस के लिंक दिए गए हैं यहाँ पे। जो सॉफ्टवेयर यूज़ किया जाएगा ऑनलाइन इंटरव्यू के लिए उसके बारे में यहाँ बिल्कुल विस्तार से बताया गया, तो आप ये देख लीजिएगा। अगर आपको लगता है इस प्रकार आप ऑनलाइन इंटरव्यू दे ही नहीं पाएंगे तो फिर आपको आवेदन करने की भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इंटरव्यू तो यहाँ ऑनलाइन ही कंडक्ट कराया जाएगा। कुछ तो ठीक है दोस्तों, यही जानकारी आप तक पहुंचानी थी वीडियो के माध्यम से। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।